हेलो कैसे हो बच्चे ठीक ठाट इससे पहले के वीडियो में आपने कुश्चन नंबर 3 तक किया एक्सरसाइज 1.3 बहुत सारे कुश्चन्स लंबी-लंबी कुश्चन और वह कुश्चन नंबर 3 जो किया है ना इस चैप्टर का सबसे इंपोर्टेंट नेक्स्ट कुश्चन न 0.9999N 0.999N 0.999N infinity इसको शल करना इस उते रिटन आज ले पीड़ें को डिडिकल 2 0.999N 9 and so on this is your first equation multiply by 10 both side what we get 10p is equal to 9.9999 and so on this is your equation number to subtract 1 from 2 what we get 10p minus p is equal to 9.999 and so on minus 0.999 and so on we get 9p is equal to 9 decimal के बाद रेक्डिंग वाला खतम और रेक्डिंग वाला खतम तो 9 मिलेगा that means p is equal to 9 upon 9 we get 1 आप सी कुश्चिन पूछ रहे क्या आप सर्प्राइज हुए without अगर आपने ये answer find out किया तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जब कभी भी 9 का रेक्डिंग होगा तो हमारा 9-1 answer रहेगा clear है नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्थ आपको दीर रखा है a fraction that is 1 upon 17 चलिए इसको साफ करते हैं question हमें given है 1 upon 17 question number 5 1 upon 17 and we have to find decimal question कह रहा है what can the maximum number of the digit be in repeating block of the digit in the decimal expansion of 1 upon 17 1 upon 17 को divide करो find करो decimal में 1 को लिया हमने और आपको कह रहा है कि find out करो कि कितनी बार में वो आया 17 1 तो जाएगा नहीं भीया 0 decimal एक 0 दिया फिर भी नहीं गया 0 100 अब 17 से इसको डिवाइड करो 17 का टेबल 17 का टेबल आप पढ़ेंगे जो 100 से बिलो हो पढ़िये यादी नहीं होगा तो पढ़ोगे क्या कोशिस करना नहीं एक तरीका समझाता हूं देखो यहाँ 0 है अब इसको जोड़ दो यहाँ पर डिवाइड करना है दो डिजिट से दो डिजिट वाला नंबर है जिसे डिवाइड करना इसके दो डिजिट लो 10 आ गया और यह 17 नहीं जाएगा तो तीन डिजिट को लेना है अब यह 100 आ गया यह 17 17 से पहुचना है जैदा नहीं अब तुक्का लगाना है दिमाग पे इसको 10 से करते हैं तो 170 होता है 170 100 से बहुत अधिक है करीब करीब दोगने के आसपास तो 6-7 से आएगा आधे पे आजओ यह कोई रूल नहीं है दिवाइड करने का एक तरीका है जो दिमाग में हम कैल्पूलेशन करते हैं तो 6-7 पे देखते हैं अब अगर आप 7 लेते हो 7-7 जा 49, 7-1 जा 7, 7 प्लस 4 इट इस 119 क्योंकि टेबल तो आपको याद नहीं है टेबल है तो एक मिंट में काम और याद नहीं है तो फिर तो ऐसे ही करना होगा 7 पे तो बात नहीं बनी तो देखते हैं 6 से 6, 7 जा 40, 2, 4, 6, 1 जा 6 ये भी 102, 6 से भी नहीं हुआ तो हमारा कहा होगा 5 से तो होना ही है सेवन फाइफ जार थर्टी फाइफ थ्री फाइफ फाइफ त्री एट वट वी गेट 15 माइनस कर दिया 15 हो गया अब 15 को एक जिरो डेशिमल आ चुका है एक जिरो देजो 150 10 के आसपास जा रहा है 8 से करके देखते हैं 8 से जा 56 को 358 फाइफ थर्टीन आ रहा है नाइन से लेकिन नहीं आ जारा 9, 7 जा 63 और 9 अगर हम 6 में जोड़े तो वो 15 से जयदा इसलिए 8 8, 7 जा 56, 5, 8 बन जा 8, 5, 13, माइनस कीजिए 10, 4 ये बन गया 4, 4 से 13, 1, 14, 1, 0 आर फिर से 8 136, माइनस कीजिए 4, nothing, 1, 0 आर 17, 17 जूजा 34, 6, nothing, 1, 0 आर 60, 3, 4 जा अगर करेंगे तो 28, 4, 2, 6, 8, 60 से जैदा हो जाएगा 3 जा 51, 9, 90 51, 9, 90, 17 का 5 जा क्योंकि अभी हमने किया था 85, 5 हरे केस में हम माइनस करते जाएगे 5, 1, 0 और 50, 1, 0 और 50, 17 को मल्टिप्लाई कीजिए 50 के लिए जो 50 से कम हो देखो 3 में 51 नहीं जा रहा 2 जा 34, 6, 1, 160 160 अब देखो 136 आया था का जब 8 से किया था अब उससे तो जैदा है तो 9 से करके देखो 9, 7 जा 9, 7 जा 63, 6, 9, 1 जा 9, 96, 15 13, 3, 7, 1, 7, 1 कैसे अभी है इसे 7, 5, 5, 5, 0 ना थी 70, 5 से 85 हो रहा है तो 4 जा चलो अब इसको यहां ले आते हैं कि इधर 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 करते हैं सेवेंटी अब यह सेवेंटी इसको वैंने उठाके यहां लाया बिटा अब सेवेंटी यह किस से जाएगा फोर जा लगाओ यहां फोर लगाओ यहां फोर ट्वेंटी वजा 17 थर्टी वज़ा सेवेंटीन थर्टी थर्टी वण थर्टी वण थर्टी वण थर्टी के आसपास कों जा रहा है यह वहां फोर्टी सिक्स हो गया था तो 136 नहीं कितने पर हमें 136 मिला था बेटा एट से अब एट से कम यानि 7 यह आप डिवाइट करते चले जाएंगे 16 डिजिट के बाद 123456789 10 11 12 13 हो चुका है तीन बार और करना होगा देखो 137 से 77 जाग 4947 and 411 माइनस कीजिए 11 nothing 10 again अब देखिए 7 से नहीं जाएगा क्योंकि यहां पर 119 यहां में 10 है तो 6 से तो जरूर जाएगा 6 7 जाएगा 76 जाए 42 461 जाए 6 and 4 102 माइनस कीजिए यह क्या हो गया 8 एट एड बिकाम्स नथिंग 80 80 किसके नियर बाई में आपने तो बहुत सारा कर दिया 85 तो फाल से होगा नहीं तो फोर से जाएगा तो फोर जाएगा तो फोर जाएगा 7 फोर फोर से जब आपने किया 7 फोर जाए 28 2 4 1 जा फोर और 2 इट बिकाम्स 20 अब देखो यहां मिल गया आपको 20 अब देखिए आप इसमें कहीं 20 मिला है रिमेंडर आप देखेंगे यहां आ गया रिमेंडर यानी इस 20 से फिर 20 आ गया यह हमारा यहां से रिपीट हो जाएगा वन और फिर इसके बाद रिपीटेड यानी आफ्टर 16 अफ्टर 16 डिजिट कि एट एज रिपीटेड अब शिक्स्टीन डिजिट तक हम दिवाइड करेंगे तो यह हमें रिपीटेशन दिखा रहा है समझ में आगया होगा कोई दिकत नहीं नेक्स्ट कुश्चन है आपका देखिए शीक्स एवेंट इससे बिटर आपको एर्थ जो बहुत इंपोर्टेंट है पहले मैं वह बताता हूं आपको एर्थ कुश्चन आपके पेपर में आ सकता है अभी तक आपने सीखा था आप अल्रेडी लर्न हाव तो फाइंड दर रेशनल नंबर बिट्विन तो गीवें पॉइंट इसमें हमें एरेशनल नंबर फाइंड आउट करना है फाइब अपन सेवन एंड नाइन अपन एलेवन एरेशनल नंबर इसके बीच में त्री एरेशनल नंबर फाइंड आउट करना सबसे पहले फाइब अपन सेवन इट इस फाइब को हम सेवन से डिवाइड करें डिवाइड कर दोगे 57 177 जा 49 इट इस वन जीरो डैसिमल पहले तो जीरो है ना 50 अबने ले लिया जीरो डैसिमल है जीरो डैसिमल 7 अगें 1 70 337 पूर जा 28 227 7, 14, 6, 60, 7, 7, 49, 8 जा 56, 9 जा 63, that is 8, 56, 47, 5 जा 35, 5, now it is repeated, so it is bar, this is equal to 0.714285, now 9 upon 11, this is equal to 9 को डिवाइड करना है, 11 से, क्या होगा 9, यहाँ 0 decimal, यह लगा 0, 9, 11, 8 जा 88, minus कीजिए 2, 10, 20, 11, 9, again 90, 9 बचा 90, repetition हो गया, 8181 बार बार, 0.81, 8181, and so on, repeated है, अब देखो, आपको फाइड आउट करना कितना, कितने, कितने, irrational number, we need to find 3, we need to find 3, इन दोनों के बीच में से, 3, irrational numbers, आर, इन दोनों इसके जैदा इससे कम, कोई भी ले लो, 0.7, उससे जैदा लेना है, तो 2, 4, 3, 6, 0.7, आपका 0.81 से कम होना चाहिए, तो 7, 3, 5, 6, 7, कुछ भी ले ले चकते हैं, and 0.2, नहीं, 0.7 से उपर लेना है, तो 7 तो होना ही है, 8, 3, 2, 5, कहीं तक भी आप लेते चले जाओ, इसके उपर बार लगा दीजिए, हो गया जी, irrational number, यह हमारा irrational number होता है, find out करने का, पहले divide करके personal number बनाया, फिर उसके बीच में से कोई भी 3 point ले लो, इसको exceed, इससे greater होना चाहिए, इससे smaller होना चाहिए, इसको exceed नहीं करेगा, अगर इससे फाल तो निकल गया, तो गलत हो जाएगा, इससे कम हो गया, तो गलत हो जाएगा, दोनों के बीच में निकालों, कितने सारे digits निकाल सकते हैं, तीन ही पूछ रहा है, तीन सो पूछेगा, तो भी हम उसमें डाल देंगे, number कोई तो digit को आगा पीछे करके लेना है, और जितना decimal बढ़ाते चले जाओ, तो क्योंकि डेकरी निक तो है, ठीक है, तो इसको solve करेंगे, फिर comment करेंगे, like करेंगे, comment box में message बेजेंगे, आपको क्या पसंद आया, कहां doubt है, को क्या नहीं समझ में आया, सब कुछ, आप बताइए, हम आपके problem को solve करने की कोशिस करेंगे, share कीजिए, अपने आप में भी, दोस्तों में भी, यारी में भी, और रिष्टेदारी में भी, यारी रिष्टेदारी दोनों निवाना है, ओके?